हाय फ्रेंड्स, मैं हूं खुशी और मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूं कि इंस्टाग्राम पोस्ट में Add Music का ऑप्शन शो नहीं हो रहा है। सो फ्रेंड्स, कैसे लाएं, आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूं। जैसे कि मैंने इंस्टाग्राम ओपन कर लिया। इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद मैं पोस्ट वाले सेक्शन में चली जाती हूँ और पोस्ट वाले सेक्शन में जाने के बाद जैसे कि मैं यहाँ से मैं यहाँ से कोई भी एक फ़ोटो ले लेती हूँ। जैसे कि मैंने ये वाला फ़ोटो ले लिया है। उसके बाद ऊपर एरो पे क्लिक कर दूँगी, अगेन एरो पे क्लिक कर दूँगी। क्लिक करने के बाद जैसे कि आप यहाँ पर कोई भी पोस्ट डालते हैं, उसके बाद यहाँ पर आपको देख सकते हैं ये Add Music का ऑप्शन शो हो रहा है, ये वाला। अगर आपको ये ऑप्शन शो नहीं होता है तो फ्रेंड्स कैसे लाएँ, इस पर आप कोई भी पोस्ट पे है जो क्लिक करके और यहाँ से कोई भी सॉन्ग ऐड कर सकते हैं और सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पर सॉन्ग जो आप चाहें वो सॉन्ग यहाँ पर लगा सकते हैं। Add Music पे क्लिक करके कोई भी सॉन्ग कोई भी पोस्ट पे आप लगा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपके मोबाइल में ये पोस्ट पे अगर Add Music का ऑप्शन नहीं आ रहा है सो फ्रेंड्स कैसे लें, आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें एंड शेयर करें। सो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है जो यहाँ से आपको उसका स्क्रीनशॉट लेके रख लेना है। जैसे कि मैंने है जो स्क्रीनशॉट ले लिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से जो आपको बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद है आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है। मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद है यहाँ पर आपको ऐप मैनेजर का ऑप्शन दिखाई देगा, या फिर ये ऑप्शन है जो सब मोबाइल में अलग-अलग होता है। जैसे कि जो भी अलग-अलग कंपनीज़ के मोबाइल होते हैं तो ये, ये ऑप्शन है कई में जो ऐप्स नेम से होता है या फिर एप्लीकेशन नेम से होता है। तो ये जैसे कि मेरे मोबाइल में ऐप मैनेजर नेम, नेम से है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल में जिस भी नेम से ऐप्स या फिर एप्लीकेशन, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके मोबाइल में जितने भी ऐप्स हैं सारे ऐप आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है और इंस्टाग्राम पे क्लिक करना है। इंस्टाग्राम पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्टोरेज का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। और स्टोरेज का ऑप्शन नहीं मिलेगा तब भी या तो आपको क्लियर कैच या फिर क्लियर डेटा का ऑप्शन डायरेक्टली आपको शो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लियर कैच वाला ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है और इस पर क्लिक करके है जो आपको यहाँ पर क्लियर कैच कर लेना है। आप वन या फिर टू बार टैप करेंगे तो ऑलरेडी क्लियर कैच हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अगेन इंस्टाग्राम ओपन कर लेना है। और इंस्टाग्राम है जो ओपन करने के बाद है आपको क्या करना है, आपको अपनी प्रोफाइल में जाके थ्री लाइन में जाके और सेटिंग में चले जाना है।
सेटिंग में जाने के बाद है आपको यहाँ पर हेल्प वाला ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद है यहाँ पर आपको रिपोर्ट ए प्रॉब्लम का ऑप्शन मिल जाता है, उस पर क्लिक कर देना है। और उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सेंड फीडबैक का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। और उस पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर टैग स्क्रीनशॉट या फिर गैलरी का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से आपको कोई से पे भी क्लिक करके गैलरी पे क्लिक करना है और वहाँ से जो स्क्रीनशॉट आपने लिया था उसे है जो ऐड कर लेना है। जैसे कि मैंने ही ये स्क्रीनशॉट ऐड कर लिया है। उसके बाद ऊपर आपको एक लाइन लिखी हुई मिलेगी, what would you like us to improve. So friends यहाँ पर आपको कुछ लिखना है, वो मैं आपको बता देती हूँ क्या लिखना है। यहाँ पर आपको लिखना है डियर इंस्टाग्राम टीम, फिर आपको थोड़ा नीचे लिखना है गैप देके my Instagram post add music option not showing, please provide me this option, नीचे लिख देना है थैंक यू। यहाँ पर आपको ये लिख देना है। उसके बाद ऊपर आपको सबमिट का ऑप्शन मिल जाता है, आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद है जो आपका ये फीडबैक है और जो ये मैसेज है जो इंस्टाग्राम टीम के पास चल जाएगा और वो कुछ ही दिनों में या फिर कुछ ही टाइम में है जो आपको वो Add Music का ऑप्शन है प्रोवाइड कर देंगे। सो ऐसे फ्रेंड्स आप भी इंस्टाग्राम में अगर आपको पोस्ट पर Add Music का ऑप्शन नहीं मिलता है सो फ्रेंड्स आप इस तरीके से ला सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है सो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching in this video.